Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज तीन अप्रैल है, संडे का दिन है और आज आप देखें तो ये दो स्टॉक मैं आपके लिए लाया हूँ जिसके जो टेक्निकल चार्ट के ऊपर इसके अंदर एक जो है बाई सिग्नल इमर्ज हो रहा है और इसके अंदर जो है छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर रिस्क जो है वो बहुत ही छोटा है और रिवॉर्ड रेशियो अच्छा है, इसलिए मुझे ये स्टॉक पसंद है। तो आप इसके अंदर जो है ट्रेड अगर आपको लेना है तो ले सकते हैं। लेवल्स जान लीजिए क्या हो सकते हैं। और चलिए, और इससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। शेयर करना ना भूलें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है पहुंच सके। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आने वाले, क्योंकि मैं हर रोज़ जो है अच्छी वीडियो जो है पोस्ट करता रहता हूं जिससे कि आपको कुछ यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिल सके। So let's start the video. सबसे पहले जो है स्टॉक है शक्ति पंप्स इंडिया, बहुत ही जाना माना शेयर है। इसने काफ़ी ऊपर के लेवल के ऊपर हाई बनाए थे, उसके बाद इसके अंदर गिरावट आई। ये यहाँ तक का चार्ट अगर देखें तो ये सात सौ रुपये के आसपास गया था, उसके बाद इसके अंदर गिरावट स्टार्ट हुई। इससे भी पहले ये इसने और हाई बनाए थे, लेकिन फिलहाल हम इसी के आसपास की बात करेंगे जो इसने शॉर्ट टर्म में हाई बनाया। तो इसके अंदर सबसे बढ़िया बात जो मुझे लगी, मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ चार्ट को, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एम के अंदर यहाँ पर देखें तो ये आज ही इसका शुक्रवार को मतलब कि इसका बुलिश क्रॉसओवर हुआ है। जो एम जो लाइन है इसके अंदर जो है बुलिश क्रॉसओवर हुआ है, तो सबसे पहला बाइंग सिग्नल है यहाँ पर। और दूसरा अगर देखें तो इसका जो चार्ट पैटर्न है वो अगर यहाँ से देखें तो ये एक लोअर हाई जो सिचुएशन बना रहा था वो जो है यहाँ पर जो हाई बनाया था और ये ट्रेंड लाइन है जो ये ग्रीन कलर की लाइन है उसको ये छू कर अभी ये उसी के आसपास इसके अंदर क्लोजिंग हुई है। तो चलिए ये प्राइस कहाँ पर, इसका हाई कहाँ पर बनाया तो वो भी आप देख सकते हैं कि पाँच सौ दो रुपये का हाई बनाया है और चार सौ पंचानवे ऊपर के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। हालांकि ये आठ परसेंट तेज़ रहा है और छत्तीस रुपये के आसपास की इसके अंदर तेज़ी रही। और इसका जो दो सौ दिनों का ई एम ए है ये पाँच सौ नब्बे रुपये है और नाइन डेज़ का ई एम ए चार सौ अस्सी रुपये। तो इसके अंदर देखें तो सबसे पहले तो इसका मैं वीकली चार्ट भी आपको दिखाना चाहूँगा। इसके अंदर भी कुछ खास आप पैटर्न दिख रहे हैं। यहाँ पर ये जो ऊपर की लाइन है जो कि लोअर हाई बनाया रहा है और यहाँ पर देखें तो लोअर लो, लेकिन इसके अंदर देखें तो जैसे ये ऊपर के लेवल के ऊपर टच करता है, नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, नीचे आता है और ये यहाँ पर लोअर जो ट्रेंड है लाइन है उसको टच करके फिर से ऊपर अपर ट्रेंड लाइन को टच करता है। ऐसा दो तीन बार यहाँ पर कर चुका है, ये आप देख सकते हैं। और अब की बार यहाँ पर देखें तो फिर से ये लोअर बैंड को टच किया और अब ऊपर की बैंड को ये टच करने जा रहा है, जिसका लेवल निकल कर आ रहा है तकरीबन छः सौ रुपये। तो इसके अंदर अभी फ़िलहाल हम उससे ये छः सौ रुपये से पहले ये एक इमी जो है फाइनल रजिस्टेंस हो सकता है, लेकिन उससे पहले भी एक रजिस्टेंस हो सकता है जिसके बारे में भी मैं बात करूँगा। तो उसका उससे पहले ये ये एक इसका रजिस्टेंस हो सकता है। सबसे पहले आप बाइंग कहाँ पर कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप करंट लेवल के ऊपर यानी कि चार सौ पंचानवे के ऊपर आप प्राइस के ऊपर बाइंग कर सकते हैं और आप चाहे तो इसको दो भागों में बाइंग कर सकते हैं। अगर बाई चांस अगर नीचे में चार सौ अस्सी के आसपास भी आए तो एक बाइंग यहाँ कर सकते हैं और एक बाइंग यहाँ कर सकते हैं। और जो स्टॉप लॉस रहेगा वो चार सौ सत्तर रुपये के आसपास का आप स्टॉप लॉस लेकर चले। स्टॉप लॉस ज़रूर ले क्योंकि बाज़ार जो है वो वॉलेटाइल है। अगले सप्ताह हो सकता है कि कुछ कंसोलिडेशन देखने को मिले बाज़ार में, तो अगर स्टॉप लॉस लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसका जो टारगेट या फिर आप रजिस्टेंट कहें तो सबसे पहला रजिस्टेंट इसका ये जहाँ पर ये मार्क किया हुआ है मैंने पाँच सौ पचास रुपये के आसपास, सबसे पहले ये इसका टारगेट या रेजिस्टेंस हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखें तो थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, यहाँ से देखें तो पिछले सप्ताह पिछले दिनों के अंदर जब इसने तेज़ी आई थी और यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लिया था, वो लेवल जो है वो लेवल यही है पाँच सौ पचास रुपये के आसपास का। यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं तो ये अब इसके लिए एक सबसे पहला रेजिस्टेंस साबित हो सकता है। अगर ये उसको भी पार करता है तो फिर इसके अंदर जो है छः सौ रुपये के तक के टारगेट अचीवमेंट हो सकते हैं आगे आने वाले एक वीक के लिए या दो वीक के लिए। तो चलिए अब दूसरा स्टॉक भी हम ले लेते हैं, उसका नाम है Kei industries और इसके अंदर बहुत ही बढ़िया चार्ट पैटर्न है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पिछले दिनों में यहाँ पर एक हाई बनाता है साढ़े बारह सौ रुपये के आसपास का। उसके बाद एक इसके अंदर लगातार एक कंसोलिडेशन का दौर रहा। यहाँ पर हालांकि इसने एक ट्राई किया था, अटेम्प्ट किया था इस जो है साढ़े बारह सौ रुपये को पार करने का, लेकिन ट्रेंड वो जो है अटेम्प्ट फेल हुआ, नीचे आया थाउजेंड रुपीज़ के आसपास सपोर्ट लिया और वापस से इसके अंदर एक बाइंग इमर्ज हुई। हालांकि अगर इसके अंदर देखें तो पिछले दिनों में यानी कि गुरुवार को आप देखें तो ये थोड़ा सा मैं जूम कर लूँ कि ये ग्रीन कलर की जो कैंडल्स हैं इसने ये जो है साढ़े बारह सौ रुपये को ब्रेक कर दिया था, लेकिन ये टिक नहीं पाया। शुक्रवार को वापस से ये डाउन हुआ है और सो इसी वजह से अब इसके अंदर थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि बाइंग करने का मौका बन सकता है। और जो रिस्क रहेगा यानी कि स्टॉप लॉस रहेगा एसएल वो बहुत ही छोटा रहेगा और जो रिवॉर्ड है वो बढ़िया रहेगा। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो से ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है। मैं बिल्कुल बताऊंगा क्या बाइंग लेवल हो सकते हैं, क्या टारगेट हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप नोट कर लीजिए इसका जो फाइव डेज़ का ई एम ए सवा बारह सौ रुपये के आसपास है, नाइन डेज़ का ई एम ए बारह सौ रुपये के आसपास है। प्राइस इसके ऊपर चल रहा है। और ये इसका वीकली चार्ट है, वीकली चार्ट को भी हम देखेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं ये वीकली चार्ट लगाया है। और थोड़ा सा जूम कर दो, इसके अंदर कुछ स्पेशल जो है चीज़ यहाँ पर होती हुई दिख रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एम ए सी डी का बुलिश क्रॉसओवर होने की तैयारी में है। अभी ये हुआ नहीं है लेकिन होने की तैयारी में है। आ, हो सके तो आ, अगर हो सकता है कि ये अगले नेक्स्ट वीक ये जो बुलिश क्रॉसओवर अगर हो गया तो इसके अंदर काफ़ी बढ़िया तेज़ी बन सकती है। तो इसको आप वॉच लिस्ट में भी रख सकते हैं। और चलिए अब इसके जो डेली चार्ट पर वापस हम आते हैं। यहाँ पर जो है मैंने ट्रेंड लाइन कुछ बनाई हुई है, तो इसके अंदर जो है इसका लेवल क्या हो सकता है वो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये टेक्निकल चार्ट के ऊपर जब भी ये ऐसा पैटर्न बनता है, ये नीचे का लोअर लोअर ट्रेंड और ऊपर का लोअर ट्रेंड, मतलब कि ये अगर आप बोले कि ऊपर में जिस लेवल के ऊपर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, नीचे की तरफ जहाँ पर ये जो है सपोर्ट फेस कर रहा था, तो इस दोनों के बीच का जो ये गैप है ये तकरीबन तीन सौ रुपये के आसपास आता है। तो जब ये इसको ब्रेकआउट करता है तो ज़्यादातर मामलों में ऐसा होता है कि ये इसका जब ब्रेकआउट के बाद ये जो गैप होता है उसका जो कैलकुलेशन होकर आता है वही इसके अंदर ऐड हो जाता है। तो मतलब कि ये इसका अगर राउंड फिगर टारगेट देखें तो ये साढ़े बारह सौ रुपये को क्रॉस कर करके ऊपर जाता है तो इसका जो फाइनल टारगेट होगा वो पंद्रह सौ रुपये के आसपास हो सकता है। और इसके अंदर स्टॉप लॉस क्या रख सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
और पंद्रह सौ रुपये तो इसका फाइनल टारगेट होगा। इससे पहले अगर देखें तो जैसे ही ये साढ़े बारह सौ रुपये को क्रॉस करेगा और आप करंट प्राइस इसका साढ़े बारह सौ रुपये है, आप इसी प्राइस के आसपास इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। और मेरी माने तो आप दो भागों में बाइंग कर सकते हैं, जैसे कि आपको अगर दस हज़ार रुपये के शेयर लेने हैं तो पाँच पाँच हज़ार करके आप दो शेयर दो बार इसको खरीद सकते हैं। सबसे पहले साढ़े बारह सौ रुपये में इसको बाई बाई कर सकते हैं। दूसरा जो बाई करे वो बारह सौ से बारह सौ बीस रुपये के आसपास बाई कर सकते हैं। और जो स्टॉप लॉस रहेगा, एस एल रहेगा, वो ग्यारह सौ अस्सी रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर इसके अंदर बाइंग की जा सकती है। और जो सबसे पहला टारगेट होगा वो तेरह सौ पचास रुपये के आसपास रहेगा। उसके बाद चौदह सौ पचास रुपये का और फाइनल जो टारगेट रहेगा वो पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पचास रुपये के आसपास का टारगेट लेकर इसके अंदर चल सकते हैं आने वाले एक से दो वीक के लिए। तो ये जो जो भी मैंने टारगेट बताए, लेवल्स बताए, आप, मैं चाहूँगा कि उसके ऊपर आप अपनी खुद की जो है रिसर्च ज़रूर करें। सिर्फ वीडियो देखकर कोई भी डिसीजन न ले, अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह लें और उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले। और जो मैंने डेटा शेयर किया है उसके ऊपर अपनी रिसर्च ज़रूर करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें फ्रेंड्स, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे वीडियोज़ के लिए। So thank you for watching this video.